ओके, तो A and B work on alternate days, मतलब कभी ए काम कर रहा है कभी बी काम कर रहा है। With B beginning the work on first day, A alone can complete the same work in 24 days. If work get completed in 11 1 by 3 days, then B alone can complete 7 by 9 part of the original work in. ठीक है, तो यहाँ पर एक alternate days तो काम कर रहा है, ठीक है, और काम कितना दिन कंप्लीट हो जा रहा है, 11 1 बाई 3 डेज में कंप्लीट हो जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए एक eleven, eleven one by three एक ऑड, ऑड डेज है, ठीक है। अगर इसी जगह पे अगर 10 डेज में काम कंप्लीट होता, ठीक है, तो ऑब्वियसली बी यहाँ पर 5 दिन काम करता और ए यहाँ पर 5 दिन काम करता, कोई दिक्कत था नहीं। लेकिन यहाँ पर क्या है, एक ऑड, ऑड आपका डेज आ गया है। तो इस तरह क्वेश्चन में एक बात याद रखिएगा, तो जो काम बिगिन करता है, ठीक है, वो ज़्यादा काम करता है, ठीक है, यानी कोई तो ज़्यादा काम कर रहा है, तो वो जो ज़्यादा काम करने वाला इंसान होगा, जो काम बिगिन कर रहा होगा वो होगा। यानी कि बी कितना दिन काम करेगा, बी यहाँ पर काम करेगा 6 दिन, ओके, एंड ए यहाँ पर काम करेगा 5 दिन, ठीक है। तो आप बोलोगे कि ये वन बाई थ्री जो एक्स्ट्रा दिन है ये कौन करेगा, ये भी आपका ए ही करेगा, ओके। बस आपको इतना याद रखना है। और क्वेश्चन में क्या कह रहा है, A alone can complete the same work in 24 days. A किसी काम को अकेला 24 दिन में कर लेता है। तो सपोज कर लेते हैं टोटल वर्क जो हमारा था, सपोज करें कोई 24 काम था, उसको 24 डेज में ए कंप्लीट करता है, यानी कि ए एक दिन में कितना काम करता है, एक, एक काम करता है, तब ना 24 दिन में कंप्लीट हो जा रहा है। और आप इसमें कोई भी संख्या मान सकते हो, ठीक है, 24 की जगह पे आप कुछ और मान भी मान सकते हो, यानी कि 48 भी मान सकते हो, तो यहाँ पे एफिशिएंसी 2 काम हो जाएगा, इससे आपका आंसर में फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। अब ये एक का एफिशिएंसी हमने निकाल लिया 24 को सपोज करके एक निकल गया, यानी कि एक दिन में ए एक काम करता है, तो five one by three days में कितना काम किया होगा, फाइव वन बाई थ्री काम किया होगा, ओके। और हम लोग काम कितना हम लोगों ने माना था, 24 काम माना था, यानी कितना काम बच गया, यानी कि इसको माइनस करना पड़ेगा, उतना काम बच गया है, यानी कि ये हो गया नाइनटीन फिफ्टी सेवन फिफ्टी, यानी, यानी कि हो गया फिफ्टी सिक्स बाई थ्री काम बच गया, ठीक है, इतना काम। और ये काम कौन किया है, ये काम बी किया है, ठीक है। अब 6 दिन में बी कितना काम किया, फिफ्टी सिक्स बाई थ्री काम किया है, तो एक दिन में कितना काम किया होगा, फिफ्टी सिक्स बाई सिक्स थ्री या एटीन, इतना काम किया होगा। तो ये हम लोग का बी का एफिशिएंसी हम लोग का निकल गया।
ठीक है? बी का एफिशिएंसी कितना है? Fifty six by eighteen okay अब बोला गया है B alone can complete seven by nine part of the original work तो ओरिजिनल वर्क हम लोग कितना था? ट्वेंटी फोर इसका सेवन बाय नाइन पार्ट कितना दिन में करेगा? यानी कि चौबीस काम है, इसका सेवन बाय नाइन बी कितना दिन में करेगा? इसका एफिशिएंसी हम लोग डिवाइड करना पड़ेगा, यानी कि डिवाइडेड बाई बी का एफिशिएंसी बी का एफिशिएंसी कितना है? फिफ्टी सिक्स एटीन नीचे में है, यानी कि ऊपर चल जाएगा। ओके, बस आपको आंसर आ गया। टू से कटेगा, टू एट सिक्सटीन, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, यानी कि six days is our right answer, यानी कि option number D. I hope आपको ये समझ में आया हो। अगर कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।